Good evening to all of you. ठीक है, तो बेसिकली जैसा कि मैं आपसे डिस्कस कर रहा था, मैंने रिकॉर्डिंग वापस चालू किया है, तो हम लोग आज ज्वाइंट करेंगे जितना हो सकता है। फिर आपका second half is dedicated to R और paper, I don't know sir क्या पढ़ाएँगे। एंड, uh, कल हम लोग करेंगे कंडीशनल, ठीक है ना। तो बेसिकली अभी जितना मैं पॉइंट तक करा पाऊँगा, basically point estimation is book 3 तक, तो जितना मैं करा पाऊँगा, खा ले आराम से, फाड़ ले फाड़ ले, हाँ ठीक है। तो बेसिकली जितना करा पाऊँगा बुक 3 पॉइंट एस्टिमेशन तक, तब तक करा दूँगा। बाकी आप लोग का 14 से लेके 20, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, एक हफ्ता का पूरा छुट्टी रहेगा। तो उसमें ट्राई करना है कि बुक 3 तक का सम्स पूरा वीडियो से देख के कवर करें, एंड पेपर बी को भी थोड़ा आगे लेके आना है, ठीक है ना। पेपर बी को भी थोड़ा अपने को आगे लेके आना है। तो पॉइंट तक का टारगेट बना के चलना है दिमाग में, क्योंकि 21 तारीख से जो क्लास कराएँगे, मैं आऊँगा, शिवांगी मैम आएँगे, तो 21 तारीख से जो क्लास कराएँगे सेम टाइम पे क्लास होगा 4 से 8, और उस समय हम लोग का मेन टारगेट होगा, हम लोग उस समय दो टॉपिक कवर करेंगे, correlation regression and confidence intervals, hypothesis testing, ठीक है। तो 21 से 27 की जो Classes होंगी ना, उसमें से आप समझ लो 40 नंबर का आएगा एग्जाम में पेपर ए, ठीक है। पेपर बी में कितना भी नंबर का आ सकता है, तो 40 मार्क्स आएगा यहाँ से। एंड एक और जो, अ, मैं आऊँगा नवंबर एंड में आऊँगा 19th को, sir is also mostly coming on 17th और 18th if I am not sure. तो उस समय जो हम लोग कराएँगे दो बुक और कराएँगे, 6 और 7। बाकी जो मीन टाइम रहेगा आपके ऑनलाइन की जो Classes चलेंगी सर रात में लेंगे 9:30 बजे, वीक में 2 से 3 दिन, तो वो सब क्लास नहीं मिस करना है एकदम, ठीक है। तो इस तरीके से अगर करेंगे तो 23 तारीख तक CS1 का तो अपना एकदम कंप्लीट हो जाएगा proper with sums etcetera everything, ठीक है। तो ये एकदम स्केड्यूल एकदम प्रॉपरली फॉलो करना है, एकदम मिस नहीं करना है क्लास, ठीक है। आओ, ठीक है, चलो put the heading joint distribution. देखो जिसका सिंगल क्लियर है उसको जॉइंट में एकदम दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। अभी क्या हो जाएगा ना, इसका पीडीएफ का नोटेशन होता है F X Y. F X Y का मतलब क्या होता है, probability capital X is equal to small x comma capital Y is equal to small y. यहाँ पर क्या हो जाएगा, डबल समेशन होगा, एक बार एक्स में और एक बार वाई में। F X Y will be equal to what, 1। अगर अपने इसका सीडीएफ बनाएँगे तो क्या हो जाएगा, कैपिटल एफ एक्स वाई। माने मैं ऐसे लिख नहीं रहा हूँ क्योंकि आपको ये समझना पड़ेगा कि ज्यादा कुछ चेंज नहीं है। वहाँ पर एक्स था, यहाँ पर दो वेरिएबल्स आएँगे, एक्स और वाई भी आएगा, ठीक है। उसके बाद में अगर हम लोग देखेंगे ये अपना हो गया पीडीएफ का, ये अपना हो गया सीडीएफ का, ठीक है। अब यहाँ पर अगर अपने को मार्जिनल निकालना होता है, मार्जिनल का मतलब क्या होता है? ओनली एक्स, खाली एक्स का पीडीएफ। तो अगर अपने को मार्जिनल निकालना है तो अपने क्या करेंगे, सम करेंगे वाई में जॉइंट को। अगर वाई के रेंज में सम करेंगे तो एक्स का मार्जिनल मिलेगा, एंड अगर एक्स के रेंज में सम करेंगे तो वाई का मार्जिनल मिलेगा, ठीक है। एक्स के रेंज में अगर सम करेंगे तो वाई का मार्जिनल, वाई के रेंज में सम करेंगे तो एक्स का मार्जिनल। और एक चीज लिख देना, joint is equal to product of marginals. इसका मतलब क्या है, F X Y is F X into F Y. माने ये वाला कंडीशन कब फॉलो करेगा, हमेशा नहीं। If X and Y are independent, अगर एक्स और वाई इंडिपेंडेंट है तो ऐसा होगा, नहीं तो नहीं होगा। If X and Y are independent तो ऐसा होगा, नहीं तो नहीं होगा, ठीक है। अगर इंडिपेंडेंस को प्रूव करना है तो मैं क्या करूंगा, joint is equal to what, product of marginals. और लिखते चलो, कंडीशनल कैसे निकालेंगे, जॉइंट बाय मार्जिनल। जैसे फॉर एग्जांपल अगर एफ एक्स गिवन वाई निकालना है तो अपने करेंगे F X comma Y by F Y, तो जॉइंट अपना आ गया F X Y and marginal आ गया वाई का, ठीक है। भाई तुम पढ़ाई चालू कर, क्या पढ़ रहा है, वीडियो नहीं देखेगा, यूट्यूब पे देख ले, हेडफोन लाए बाहर से ले ले जा। ये एक एडटेक, मतलब हर टाइप का तुम कुछ भी सोच भी नहीं सकते हम लोग क्या क्या रखते हैं, ठीक है। तुम बस बाहर जा, बोल तो को मिल जाएगा। गर्लफ्रेंड नहीं बनी है, बाहर जाके बोले गर्लफ्रेंड चाहिए तो वो भी बन जाएगा।
यहाँ से यहाँ से जा। ठीक है? So conditional is what joint by marginal ठीक है? ये ब्रीफ मैंने एक आपको बेसिक दिखाया नोटेशन के बारे में। फंडा समझ लीजिए, कुछ भी नहीं है। एक सम में पूरा जॉइंट खत्म हो सकता है। अगर डिस्क्रीट समझ में आ गया तो कंटिन्यूअस में क्या करना पड़ेगा खाली? इंटीग्रेट अरे यहाँ पर सम है, वहाँ पर क्या होगा? इंटीग्रेट ना? ठीक है, पहले कॉपी कर लो फटाफट से। F X Y is what probability capital X is small x, capital Y is small y. Double summation x y, अगर अपने को x में और y में दोनों में सम करेंगे तो क्या मिलेगा? वन बिकॉज़ टोटल प्रोबेबिलिटी हमेशा कितना होता है? वन सक्षम, राघव, रिद्धि, भूमि, दिया, स्तुति, नंदिनी, जूही, समीक्षा एंड रोहित, और भी दो तीन लोग हैं। X का मार्जिनल निकालने के लिए y में सम करेंगे, y का मार्जिनल निकालने के लिए x में सम करेंगे। ये एफ़ एक्स वाई क्या हो जाएगा? Probability capital X is less than equal to small x, capital Y less than equal to small y. ठीक है, बोलो हाँ या ना? इसके बाद मैंने क्या लिखाया? अगर इंडिपेंडेंट है एक्स और वाई तो क्या बोला? If x and y are independent then what? If x and y are independent then what? Joint is what? Product of marginals. मतलब क्या हो जाएगा? F x y is what? F x into f y. And conditional क्या होगा? Joint by marginal. So f x given y is what? F x y by f y. Is it clear? Copy कर लीजिए इसको। ठीक है, अब एक सम लिखो। हाँ श्योर।
अब लिखो, two tetrahedrons are rolled, bracket में लिख देना फोर फेस्ड। एक्स को मैंने डिफाइन किया है number on first roll, Y को डिफाइन किया है लार्जर ऑफ टू स्कोर्स। ठीक है, अब ध्यान दीजिएगा, पहले कॉपी हो गया एला? हाँ, अब इस सम में पूरा ध्यान देंगे, पूरा एक घंटा लगेगा इस सम को करने के लिए, ठीक है, एकदम ध्यान देंगे। ये कॉपी हो गया सबका? एक्स को मैंने डिफाइन किया है नंबर ऑन फर्स्ट रोल, तो ऐसे काम करो, रुको रुको रुको, यहाँ पर ऐसे लिखते हैं नंबर ऑन फर्स्ट रोल, एक मिनट रुको, number on, number on first roll, number on second roll, ठीक है, लार्जर ऑफ टू स्कोर्स, यही है ना, ध्यान दो। Number on first roll is what, X, and larger of two scores is what, Y. तो जब इसमें वन आएगा इसमें वन आ सकता है, इसमें वन आएगा इसमें टू, इसमें वन आएगा इसमें थ्री, इसमें वन आएगा इसमें फोर। कॉपी करिए पहले यहाँ तक, प्रॉब्लम हो रहा है? हाँ, ये वाला हुआ। अब ध्यान देना, अगर ये है तो जब इसमें टू आएगा इसमें वन, इसमें टू आएगा इसमें टू, इसमें टू आएगा इसमें थ्री, इसमें टू आएगा इसमें फोर। सिमिलरली इसमें थ्री आएगा इसमें वन, इसमें थ्री आएगा इसमें टू, इसमें थ्री आएगा इसमें थ्री, इसमें थ्री आएगा इसमें फोर। सिमिलरली इसमें फोर आएगा इसमें वन, इसमें फोर आएगा इसमें टू, इसमें फोर आएगा इसमें थ्री, इसमें फोर आएगा इसमें फोर।
बोलो हाँ या ना? ठीक है? हाँ अब लार्जर पे आ जाओ। अब लार्जर पे आ जाओ। तो वन और वन में लार्जर क्या है? वन वन और टू में two, three, four, two two, three, four. चलो पोएट्री चालू करो। पोएट्री का आगे का बोलो, गाओ तुम लोग। थ्री थ्री थ्री, फोर और लास्ट में क्या आएगा? फोर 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 फोर। ठीक है? सबको समझ में आ रहा है ये? हाँ? यहाँ तक क्लियर है एकदम? अब ध्यान देना। अब एक Joint Distribution दिखता कैसा है? ये एक्स हो गया, ये वाई हो गया। यहाँ पर आएगा वन टू थ्री फोर, यहाँ पर आएगा वन टू थ्री फोर। ठीक है? अब ध्यान देना, मैं जो बोलूँगा उसका जवाब देना। पहला में आया वन, पहला में आया वन एंड दोनों का लार्जर है वन, ऐसा कितना केस में पॉसिबल है? टोटल केस कितना है? चार इंटू चार सोलह। टोटल केस कितना है? चार इंटू चार सोलह। पहला में आया वन एंड दोनों का बड़ा है one, one out of sixteen cases. पहला में आया वन, दोनों का बड़ा है two, in how many cases? आराम से सोच के बोलो। पहला में आया वन एंड दोनों का बड़ा है, मैं वापस से बोल रहा हूं, पहला में आया वन एंड दोनों का बड़ा है टू, तो कितना केस में ऐसा होगा? आराम से सोचो, वापस से बोल रहा हूं, पहला में आया वन एंड दोनों का बड़ा है टू, इसका मतलब क्या है? दूसरे में क्या आया होगा? टू। दूसरा में क्या आया होगा? टू। तो कितना केस है बताओ? दोनों का लार्जर, मैं बोल रहा हूं पहला में आया वन, पहला में आया वन एंड दोनों का लार्जर है टू, ऐसा कितना केस में हुआ है? वन। ठीक है, तो क्या हो जाएगा? One by sixteen, again one by sixteen, again one by sixteen. ये वाला क्लियर हो रहा है? हाँ, ये वाला ऑनलाइन में सबको क्लियर हुआ? Yes no? पहला में आया टू, दोनों का बड़ा है वन, मूर्ख है क्या? पहला में आया थ्री, दोनों का बड़ा है वन, पहला में आया थ्री, दोनों का बड़ा है टू, पहला में आया फोर, दोनों का बड़ा है वन टू थ्री। क्लियर? अब पहला में आया टू एंड दोनों का बड़ा है टू, ऐसा कितना केस में पॉसिबल है? टू, क्योंकि दूसरा में वन टू कुछ भी आ सकता है। फिर again one by sixteen, one by sixteen, फिर यहाँ पर क्या हो जाएगा? क्लियर है? अब ध्यान दो, ऐसे लाइंस ड्रॉ कर रहा हूं, ठीक है? मैं क्वेश्चन पूछ रहा हूं, जवाब देना, जब तक आंसर सही नहीं आएगा तब तक पूछते जाऊंगा। क्वेश्चन ये है, जब वर्टिकल सम कर रहे हैं, वर्टिकल सम, वर्टिकल जब सम कर रहे हैं तो क्या वेरी कर रहे हैं?
वर्टिकल जब सम कर रहे हैं तो क्या वेरी कर रहा है? एक्स। आप जब ऊपर से नीचे देख रहे हो तो क्या चीज का वैल्यू चेंज हो रहा है? एक्स का ना, क्योंकि एक वर्टिकल कॉलम अगर अपने देख रहे हैं तो वाई तो वन ही है, या फिर वाई तो टू ही है, या फिर वाई तो थ्री है। और अगर अपने हॉरिजॉन्टल देख रहे हो, हॉरिजॉन्टल, तो क्या चेंज हो रहा है? वाई। मैंने बोला अगर मार्जिनल पीडीएफ निकालना है एक्स का तो किसमें सम करेंगे? वाई में। तो ध्यान देना, अगर एक्स का बात करते हैं तो पहले ऐसे सम कर रहे हैं, ऐसे ऐसे सम कर रहे हैं, तो ये कितना आएगा? Four by sixteen, four by sixteen, four by sixteen, four by sixteen. और क्यों ना हो, और क्यों ना हो, क्योंकि दोनों में, सॉरी, एक्स का मैंने क्या डेफिनेशन लिखा है? Number on first roll, number on first roll, तो number on first roll will be one, one out of four cases. Number on first roll will be two, two out of, sorry, one out of four case. Number on first roll will be three, one out of four case, and number on first roll will be four, one out of four cases. सारा आ रहा है one by four, one by four, one by four. Is it clear? X का मतलब क्या है? खाली एक्स। एक्स का मतलब क्या है? खाली एक्स। वाई के बारे में बात करो, वाई, वाई वन है मतलब क्या? दोनों का बड़ा वन है। दोनों का बड़ा वन कितना केस में पॉसिबल है? वन आउट ऑफ सिक्सटीन। दोनों का बड़ा टू, इधर देखो, दोनों का बड़ा टू, दोनों का बड़ा टू, दोनों का बड़ा टू कितना केस में पॉसिबल है? Three out of sixteen cases, ठीक है ना? दोनों का बड़ा थ्री, दोनों का बड़ा फोर। जब मैं बोल रहा हूं खाली वाई का मतलब क्या है? जब मैं बोल रहा हूं खाली वाई उसका मतलब क्या है? दोनों का बड़ा, दोनों का बड़ा वन टू थ्री फोर। जब मैं बोल रहा हूं खाली एक्स उसका मतलब क्या है? ठीक है, कॉपी कर लीजिए इसको। तो ये मेरा बन गया वाई का मार्जिनल और ये मेरा बन गया एक्स का मार्जिनल।
क्लियर है यहाँ तक? तो x का मार्जिनल अगर अपने पीडीएफ बनाएंगे तो यहाँ x और यहाँ probability capital X is equal to small x, तो one two three four, sorry sorry क्या होगा बताना, is it okay? हाँ क्लियर है, कॉपी कर लीजिए। यही अगर अपने y का बनाएंगे, यस बेटा
एक्स की रेंज उसको ऐड करके आपने एफ एक्स लिखा है।
दिखाओ कहां पर, हाँ क्योंकि ये एफ एक्स हो गया ना, जब, जब अपने ऐसे देख रहे हैं ऐसे, तो क्या वेरी कर रहा है y, तो y में सम किया ना, y में सम किया तब तो एफ एक्स मिला, और जब अपने ऐसे देख रहे हैं तो क्या वेरी कर रहा है x, x में सम किया तो y का मार्जिनल मिला, एंड यहां पर हमेशा आपका वन आएगा। यहां पर क्या क्या रहा था, one by sixteen, three by sixteen और सेवन बाई सिक्सटीन। Distribution बन गया। अब नेक्स्ट अपना टास्क है एक्सपेक्टेशन निकालने का। ध्यान देना इधर देखो, ध्यान देना इधर देखो, एक्सपेक्टेशन जो अपने निकाल रहे हैं, पहले बात करते हैं नया चीज का, एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स वाई, तो x into y into probability, logic लगाओ यार, अब तो अपने अपने एप्लीकेशन में आ गए हैं। X into y into probability, तो क्या होगा, this into this into this, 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 ऐसे करके सोलह बार होगा। एक सैंपल देख लो, अपने क्या कर रहे हैं, one into one into one by sixteen plus one into two into one by sixteen, इस तरीके से जाएंगे सोलह बार। करो कैलकुलेट करके बताओ कितना आ रहा है।
One into one into one by sixteen, one into two into one by sixteen, one into three ऐसे करके, फिर two into one into zero, two into two into ऐसे करके। एंड एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स और एक्सपेक्टेशन ऑफ वाई तो निकाल ही सकते हैं, ये दोनों निकाल लो। एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स और एक्सपेक्टेशन ऑफ वाई तो निकाल ही सकते हैं अपन, निकाल लो। ठीक है, इसके बाद में एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स कितना आ रहा है, one into four by sixteen, two into four by sixteen, तो this is what, one by four, one plus two plus three plus four. और यहाँ पर क्या आएगा, one into one by sixteen, two into three by sixteen, three into five by sixteen, four into seven by sixteen. कितना आ रहा है कैलकुलेट करिए फटाफट से। क्या क्या आ रहा है, क्या करके बताओ। एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स वाई क्या आ रहा है, एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स क्या आ रहा है, एक्सपेक्टेशन ऑफ वाई क्या आ रहा है।
ठीक है, यहाँ तक कर लीजिए।
एक सौ सत्रह बाय सोलह आ रहा है। एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स वाई मेरा एक सौ सत्रह बाय सोलह आ रहा है। सेवन पॉइंट
नहीं नहीं, दोबारा से करो। सबका कितना आ रहा है? One thirty five by sixteen. नहीं, दोबारा से करो, कोई दिक्कत नहीं, टाइम दे रहा हूँ, आराम से करो, दोबारा से करो, मैं दो मिनट का टाइम दे रहा हूँ, करो, सॉल्व करो।
आया सबका आंसर यस और नो? 135 बाय क्या देख रही हो, नींद में हो क्या? अब इसके बाद इंडिपेंडेंस चेक करेंगे, कैसे पता है? हम मैं बोला हर एक वैल्यू के लिए joint is product of marginal, तो जीरो को पकड़ो क्योंकि जीरो पे प्रूफ करना इजी है। बोलने का मतलब है क्या ये वाला और ये वाला जो वैल्यू है इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन जीरो आ रहा है? नहीं आ रहा है ना, मतलब ये इंडिपेंडेंट नहीं है। और वैसे भी इंडिपेंडेंट नहीं है क्योंकि जो y है वो क्या बोल रहा है, लार्जर ऑफ टू स्कोर्स, तो लार्जर ऑफ टू स्कोर्स पहले वाले को पता किए बिना कैसे निकलेगा? लॉजिकली तो ठीक है बट बहुत बार लॉजिक नहीं लगता है, तो जीरो को पकड़ो। माने देखो इंडिपेंडेंस के लिए अपने को क्या चेक करना है, ध्यान से सुनो।
F x y should be equal to f x into f y for all x comma y. माने हर एक एक्स और वाई के लिए अगर ये चीज ट्रू है मतलब इंडिपेंडेंट है। कोई एक के लिए भी अगर ट्रू नहीं है इसका मतलब क्या है? Not independent. क्या बोला मैंने? Not independent. समझा? हाँ बोलो, is it okay? बोलो भाई। ठीक है, इसके बाद में हम लोग निकालते हैं कंडीशनल पीडीएफ।
ऐसा करेंगे तो वैल्यू आनी चाहिए जो तुमको प्रोबेबिलिटी आई है टेबल में।
हाँ, बट नहीं आ रहा इसलिए इंडिपेंडेंट नहीं है, आने से इंडिपेंडेंट होगा। कंडीशनल पीडीएफ देखो ध्यान से देखना, जॉइंट बाय मार्जिनल बोला ना, मान लो अपने को निकालना है f x given y is equal to two, ये अपने को निकालना है, इसका पीडीएफ निकालना है। तो इसके अंदर में अपने को क्या क्या निकालना है पहले ध्यान से देखो। सबसे पहले अपने को निकालना पड़ेगा f x is equal to one given y is equal to two. तो ये कैसे निकालेंगे? Joint by F Y two. ठीक है, देख के बताओ एफ वन कॉमा टू का क्या वैल्यू है, एफ वन कॉमा टू का क्या वैल्यू है? One by sixteen. And F Y two मतलब वाई का मार्जिनल, वाई का मार्जिनल टू पे क्या वैल्यू है? थ्री बाय सिक्सटीन। तो क्या आएगा? One by three. Is it okay? हाँ, अब ध्यान दीजिएगा। Similarly f x is equal to two given y is equal to two, तो f two comma two by F Y two, तो टू कॉमा टू का वैल्यू बताइए, two by sixteen by three by sixteen, तो क्या आएगा? Two by three. इसके बाद क्या निकालना पड़ेगा? F x is equal to three given y is equal to two, so this is f three comma two by F Y two, तो क्या आएगा बताओ? Zero. And similarly f x is four given y is two, ये क्या आएगा बताइए?
हाँ जीरो। तो अपना जो पीडीएफ पहले इसको कॉपी कर लो। सबको समझ में आ रहा है? हाँ या ना बोलो भाई। चौदह से बीस प्लीज एकदम मजाक मत करना, रिवीजन नोट लेना और उसको पूरा प्रैक्टिस करना, इंस्टीट्यूट का मैट पढ़ना, ठीक है? तो क्या डाउट्स भी अच्छे से क्लियर हो पाएगा अपना। अभी तुम लोग को बहुत आगे बढ़ा दिया, लेकिन तुम लोग अगर मेहनत नहीं करेगा तो फिर कोई फायदा नहीं है, कोई भी फायदा नहीं है, ठीक है? It's up to you, ठीक है? तो इसको लिख कैसे सकते हैं? यहां पर हो जाएगा x का वैल्यू वन टू थ्री और फोर, और यहां आएगा probability x given y is equal to two. तो ये आ रहा था one by three, two by three, zero and zero. बोलो भाई हाँ या ना? इसके बाद एक और करेंगे, कॉपी हो गया? एक और करेंगे। मान लो अपने को कंडीशनल पीडीएफ निकालना है, प्रोबेबिलिटी y का निकालना है given x is equal to one, ठीक है? तो इसमें क्या क्या निकालेंगे? F y is equal to one given x is equal to one. अब कंफ्यूज मत होना, लिखेंगे f one comma one by f x one. देख के बताओ क्या होता है एफ वन कॉमा वन का value one by sixteen and f x one का वैल्यू वन बाई फोर। तो आंसर क्या आएगा? आंसर क्या आ रहा है बताओ? One by four. F y is equal to two given x is equal to one, तो आप क्या लिखेंगे कोई बता सकता है? वन कॉमा टू, क्योंकि पहले एक्स आता है ना, बाय एफ एक्स वन, तो क्या आएगा बताओ? One by sixteen by four by sixteen, तो क्या आएगा? वन बाय फोर, तो बाकी का भी वही आएगा, ठीक है? तो अपना बन गया, कॉपी कर लो। वाई वाले में कंफ्यूज मत होना क्योंकि वाई बाद में आता है।
बोलो हाँ या ना? ठीक है इशिका, सुबह वाला क्लास में लेट क्यों हो गया तुमको? आज सुबह जो क्लास हुआ था बाय चांस, मतलब बाय चांस कैसे हो सकता है?
सेवन ओ क्लॉक ज्वाइन कर लिया था तो कोई भी नहीं था, तो I thought कि फाइव टेन मिनट्स में कर लूँ।
ठीक है, आइए अब एक कंटिन्यूअस वाला करते हैं। F u comma v is what? Two u plus v by three thousand. U का वैल्यू जो है वो टेन से ट्वेंटी के बीच में लाई करेगा एंड we का जो वैल्यू है माइनस फाइव से फाइव के बीच में लाई करेगा। ठीक है, सबसे पहले मेरे को प्रूफ करना है कि एक वैलिड पीडीएफ है। तो वैलिड पीडीएफ अगर मेरे को प्रूफ करना है तो कैसे करूंगा बताओ? इंटीग्रेशन करेंगे, u runs from ten to twenty, integrate करेंगे v runs from minus five से five, two u plus v by three thousand d v d u. तो पहले जब मैं v के रेस्पेक्ट में इंटीग्रेट करूंगा तो किसको कांस्टेंट मानूंगा? U को। चलो आ जाओ करते हैं इसको। सो इंटीग्रेशन टेन से twenty, two u v plus v square by two whole divided by three thousand. अब इसमें वैल्यू डालेगी माइनस फाइव से फाइव। कहाँ डालेंगे? U के जगह में ना v के जगह में? चलो डालो। सो टेन से twenty, one by three thousand, v के जगह में पहले फाइव डाल रहे हैं तो क्या आएगा? Ten u plus twenty five by two minus क्या आएगा बताओ? Minus ten u plus twenty five by two.
D U. भाई तपस्या करना पड़ता है, ऐसे इतना इजी थोड़ी है, प्लस माइनस में गोल हो जाएगा तेरा पांच छह नंबर। ठीक है, सॉल्व करो अब इसको आगे। तो वन बाय थ्री थाउजेंड बाहर, टेन से ट्वेंटी, ट्वेंटी यू डी यू, तो क्या आ जाएगा? Twenty by three thousand U square by two, ten से twenty, so twenty by three thousand into half, four hundred minus hundred, कितना आ रहा है बताइए, कितना आ रहा है बताइए? वन आ रहा है। प्रोफेशनल कोर्स में ना कभी भी हाफ हार्टेड मत करो, छोड़ दो, Best है छोड़ दो, एंजॉय ना, नहीं तो एंजॉय भी नहीं होगा, प्रोफेशनल कोर्स का रिजल्ट भी नहीं आएगा। You will see days passing by, months passing by, terms passing by, छोड़ दो, एटलीस्ट एंजॉय तो होगा, ये तो बोल पाएगा कॉलेज में अड्डाबाजी किया है, डी यू एंजॉय किया है, ये तो बोल पाएगा। ठीक है, नहीं तो फिर अगर करना है तो फिर वो फोकस नहीं हट सकता है। It's like a meditation, it's like a routine, दिन का तीन चार घंटा यू नीड टू गिव, नहीं तो course demands it, you will fail the exam. ठीक है, तुम नहीं करेगा तो हजारों लोग लाइन में खड़ा है, वो लोग करेगा। ठीक है, किसमें
कंटिन्यूअस उसमें नहीं सिलेबस।
वो ठीक है, लेकिन आपको जानने के लिए हर चीज करना पड़ेगा।
कर लिया, मतलब पहले भी मैंने कंटिन्यूअस पढ़ा हुआ
नहीं नहीं करो पूरा, करना है पूरा, अभी तुमको थोड़ा आगे तक का करना है ताकि तुम्हारा स्टैट्स का बेसिक नॉलेज बनेगा। ठीक है, बेसिक नॉलेज बनेगा। पी में नहीं आएगा तो क्या होगा, एसआरएम में आएगा, फैम में आएगा, आएगा ना, कंटेंट तो छुटाएंगे नहीं वो लोग, कहीं ना कहीं तो डालेंगे ना उसमें। तो थोड़ा बेसिक नॉलेज होने से तुम्हारे, तुमको क्वेश्चन टिक में इजी होगा। ठीक है, ठीक है, बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो डिस्क्रीट में नहीं समझ आएंगी, कंटिन्यूअस में समझ आएंगी।
मेरे को कंटिन्यूअस तो आ गया था, डिस्क्रीट में प्रॉब्लम हो रही थी।
नहीं वही तो बात है ना, अभी जब तुम दोनों करोगे तब तुम डिफरेंशिएट कर पाओगे कि कहाँ प्रॉब्लम है। ठीक है, ये ठीक है, तो ये वाला हो गया। अब इसके बाद एक प्रोबेबिलिटी निकालो। ऐसा हो सकता है कि तुम कंटिन्यूअस डिस्ट्रीब्यूशन का इंटीग्रेशन में अटक जाओ, हल्का टफ आ जाए, तुम नहीं कर पाओ, तो you need to know this things.
V greater than zero and U lie कर रहा है दस से पंद्रह के बीच में, तो अपने क्या करेंगे बताओ, दस से पंद्रह एंड यहां पर क्या होगा, जीरो से five, two U plus V by three thousand D V D U. Solve करके बताइए कितना आ रहा है इसका आंसर। इसके बाद तुम लोग अपना लॉजिक से ट्राई करना, marginal of U and marginal of V. हम दस मिनट का टाइम दे रहे हैं, चलो ट्राई करो। यू का मार्जिनल निकालने के लिए वी में करेंगे इंटीग्रेट एंड we का मार्जिनल निकालने के लिए यू में करेंगे इंटीग्रेट। ठीक है, मैं ऊपर स्क्रॉल कर दे रहा हूँ, ट्राई करो, मैं दस मिनट का टाइम दे रहा हूँ।
चलो आओ। तो सबसे पहले ये इंटीग्रेशन वाले का आंसर बताइए कितना आ रहा है। सब लोग ऑनलाइन में बताएँगे, जितने भी लोग हैं, चौदह लोग। इलेवन बाई फोर्टी एट आ रहा है क्या? हाँ। अब एफ यू की बात करिए तो यू मतलब क्या, वी में करेंगे इंटीग्रेट, तो two u plus v by three thousand d v F U. हाँ बोलो बेटा, क्यों करेंगे? वो तो मैंने एक पर्टिकुलर आपको प्रोबेबिलिटी निकालने बोला था। अच्छा, अरे वो तो एक नॉर्मल प्रोबेबिलिटी निकालने बोला था। माइनस फाइव से five two u plus v by three thousand d v, v में करेंगे इंटीग्रेट तो एफ यू मिलेगा। कितना आ रहा है बताओ? गलत है, गलत है। हाँ, twenty u by three thousand. Similarly अगर एफ वी निकालना होगा तो हम लोग करेंगे टेन से ट्वेंटी है क्या? Two u plus v by three thousand d u. बोलो यहाँ पर कितना आ रहा है? ये आएगा thirty plus v by three thousand. ठीक है, चेक करो, दोबारा से चेक करो। वी के रेस्पेक्ट में इंटीग्रेट कर रहे हैं, यू के रेस्पेक्ट में नहीं कर रहे हैं। वन बाई थ्री थाउजेंड बाहर आएगा, two u v plus v square by two, तो यू तो कतई कैंसिल नहीं हो रहा है क्योंकि आप वैल्यू पुटिंग तो वी का कर रहे हो ना, आप वैल्यू पुटिंग तो वी का कर रहे हो। अरे जो भी आया बीच में माइनस होगा, चेक करो दोबारा से, दोबारा से शुरू से करो, ऐसे नहीं होगा। हाँ हाँ, thirty plus v by three hundred, three hundred आ रहा है क्या? हाँ चेक करो, चेक करो।
अगर ये हो जाएगा फिर मैं तुम लोग को दोबारा से टाइम दे रहा हूँ expectation of u into v निकालने का। तो again it's a complex integration, 10 से 20 माइनस 5 से 5, तो u into v into, uh, क्या होगा, 20 u plus v by 3000 dv du, यही होगा ना, u into v into f u v, यही तो होता है। सॉल्व करिए इसको, ये निकालेंगे और फिर इसके बाद मार्जिनल का एक्सपेक्टेशन निकालेंगे। मार्जिनल का एक्सपेक्टेशन मतलब एक्सपेक्टेशन ऑफ यू भी निकालेंगे और एक्सपेक्टेशन ऑफ वी भी निकालेंगे। चलो चालू करो, मैं 10 मिनट का टाइम दे रहा हूं, करो करो, होगा, ट्राई करिए, होगा, बनेगा।
बताइए। हम्म, एक्सपेक्टेशन ऑफ यूवी क्या आ रहा है पहले ये बताओ। 25/6 is the correct answer. Expectation of u कितना आ रहा है ये बताओ अब। हाँ,
Thirty plus V by
expectation of u, नहीं नहीं, एक्सपेक्टेशन ऑफ यू गलत आ रहा है, तो कांस्टेंट आएगा एक्सपेक्टेशन ऑफ यू और वी। तो एक्सपेक्टेशन ऑफ यू जो है this will be what, 10 से 20 u into F U D U ना, तो इसका आंसर कितना आ रहा है प्रशिता, कितना आ रहा है? करो करो दोबारा से करो, जब तक नहीं आएगा यहीं पर रहेंगे हम लोग, जब तक सब लोग का नहीं आएगा तब तक आगे नहीं बढ़ेंगे।
तो उसका वो था ना twenty U by three thousand.
हाँ वही यूज करेंगे। तो this will become what, 10 से 20 u into 20 u by 3000 D U. यही तो होता है, यही तो सीखा, और तो कुछ नहीं सीखा है। कंफ्यूज होने का तो कोई बात ही नहीं है। 20 बाई 3000 you square का क्या होगा, u cube by 3, 10 से 20 Twenty by three thousand into three into twenty का क्यूब माइनस टेन का क्यूब,
ये वन फोर्टी बाय नाइन ही है।
वन फोर्टी बाई नाइन। फिर दोबारा सिमिलर वे में एक्सपेक्टेशन ऑफ वी निकालो, एक्सपेक्टेशन ऑफ वी निकालो, बताओ कितना आ रहा है। चेक करो तो इंडिपेंडेंट है कि नहीं। इसके बाद में, इसके बाद में निकालो F U given V and F V given U, ये दोनों निकालना है अपने को।
फाइव बाई एटी हाँ।
एक्सपेक्टेशन ऑफ वी इंडिपेंडेंट के लिए क्या चेक करना पड़ेगा? F U comma V will be equal to what? F U into F V. Check करो ये हो रहा है कि नहीं हो रहा है। And F you given V कैसे निकालेंगे? F U comma V by F V, मतलब वी का मार्जिनल, एंड ये हो जाएगा F U comma V by F U, U का मार्जिनल। बताओ दोनों केस में क्या क्या आ रहा है।
सर फाइव बाई एटीन है।
एक्सपेक्टेशन ऑफ वी कितना आया तुम लोग का? फाइव बाई एटीन आ रहा है क्या?
इंडिपेंडेंट आ रहा है कि डिपेंडेंट आ रहा है? सब लोग ऑनलाइन में चैट बॉक्स में रिप्लाई करेंगे, खाली बैठेंगे नहीं, बताएँगे इंडिपेंडेंट आ रहा है कि डिपेंडेंट आ रहा है। डिपेंडेंट आ रहा है, माने ये नॉट इक्वल है ना। अब F of U given V निकालो, joint by marginal of V, निकाल के बताओ कितना आ रहा है, चैट बॉक्स में बताएँगे सब लोग।
फिर U into F of S में मल्टीप्लाई करेंगे twenty U by three thousand into
हाँ, जो एफ यू का मार्जिनल और जो एफ वी का मार्जिनल, सिंपल है एकदम। कितना आ रहा है बताइए? एफ यू गिवन we कितना आ रहा है?
Two u plus v upon three hundred plus ten v. और ये वाला कितना आ रहा है? एक मिनट रुको।
ट्वेंटी you आ रहा है।
टू you square, नहीं ये नहीं आ रहा है।
Plus V by twenty U आ रहा है।
Two u plus v by twenty, सही है, ये सही है, ठीक है।
twenty
अब इसके बाद ध्यान देना, ये वाला हुआ। अब इसके बाद ध्यान देना, हेडिंग लगाना डिपेंडेंट लिमिट्स। हेडिंग लगाया डिपेंडेंट लिमिट्स, ठीक है। डिपेंडेंट लिमिट्स में जैसे देखो, अगर मान लो लिमिट्स ऐसा है जीरो वाई एक्स टू, ठीक है, तो इसमें दो टाइप का चीज हो सकता है। एक होता है तुम्हारा constant limits. So constant limits का मतलब क्या होता है ना, y का जो रेंज होगा वो होगा जीरो से टू और x का जो रेंज होगा वो होगा जीरो से टू, ठीक है। और एक होता है वेरिएबल लिमिट्स। तो वेरिएबल लिमिट्स में क्या होता है, y का जो रेंज रहेगा जीरो से x और x का जो रेंज रहेगा y से टू। क्लियर? हाँ। अब जैसे मान लो कांस्टेंट चीज मतलब क्या, एक्सपेक्टेशन ऑफ x, ये सब सब निकालना है तो ये वाला यूज करेंगे। वेरिएबल मतलब क्या, जैसे एफ एक्स एफ वाई ये सब निकालना है तो ये वाला यूज करेंगे, ठीक है। एक क्वेश्चन देख लो, पहले इसको कॉपी कर लो, एक क्वेश्चन देख लो।
पीडीएफ अपने को दिया हुआ है f x y is k x square plus x y, ठीक है, वो लिमिट्स वही है जो दिया हुआ है। अपने को के का वैल्यू निकालना है। तो अब देखो बाहर में जो अपने यूज करेंगे ना, कांस्टेंट लिमिट्स यूज करेंगे। कभी भी डबल इंटीग्रेशन होगा ना, बाहर में कांस्टेंट लिमिट्स और अंदर में वेरिएबल लिमिट्स, क्योंकि अंदर वाला जो होगा पहले वो इंटीग्रेट हो जाएगा, फिर एक वेरिएबल के फॉर्म में आएगा और फिर उसमें कांस्टेंट लिमिट्स जाएगा। तो बाहर में मैंने यूज किया जीरो टू टू, बट अंदर में मैं यूज कर रहा हूं y से टू, अंदर में मैं यूज कर रहा हूं y से two k x square plus x y d y d x, ठीक है। अब इसमें क्या होगा ना, लिख लो x will be integrated out. इसका मतलब क्या है, x will be integrated out ना। हाँ
एक्स की लिमिट ले रहे हैं ना हम ये वाई से।
sorry, I am thank you for that, उल्टा लिख दिया। हाँ अंदर में आएगा dx और फिर dy, समझा? तो इसमें तो x integrate हो जाएगा ना पहले, फिर पूरा y के फॉर्म में आएगा और फिर y का कांस्टेंट वैल्यू बैठ रहा है। सॉल्व करके बताओ कितना आ रहा है। इसमें हमने क्या किया है, x का लिया है वेरिएबल लिमिट्स एंड y का लिया है कांस्टेंट लिमिट्स। इसको ऐसे भी कर सकते हैं, सेम चीज को ऐसे भी कर सकते हैं, डबल इंटीग्रेशन जीरो से टू, जीरो से x k x square plus x y d y d x, समझा? हाँ यहां पर लिख दो y will be integrated out.
ये लो कॉपी कर लिया क्या? ये लो पूरा कॉपी कर लिया, नीचे वाला भी। अब जैसे इसमें एक और चीज अगर निकालना है, मान लो एफ वाई, तो ये वेरिएबल चीज है, तो वेरिएबल वाला लिमिट्स यूज करेंगे किसका, वाई का ना एक्स का? एक्स का, because x में इंटीग्रेट करना है ना, तो वाई से two k x square plus x y d x. और फिर जब अपने को एफ एक्स निकालना होगा तो अपने करेंगे जीरो से x k x square plus x y d y, क्योंकि वेरिएबल चीज निकाल रहे हैं। और डबल इंटीग्रेशन में हमेशा, डबल इंटीग्रेशन में अगर होगा ना, डबल इंटीग्रेशन में तो डबल इंटीग्रेशन अंदर वाला में वेरिएबल वाला लिमिट जाएगा। कॉपी करो, सॉल्व करो इसको, बताओ कितना आ रहा है। ऊपर में के का वैल्यू कितना आ रहा था? बोलो भाई और बहनों, के का वैल्यू कितना आ रहा है? के का वैल्यू आ चुका है, समीक्षा ने दे दिया के का वैल्यू वन बाय सिक्स बोल रही है समीक्षा।
दस बाई एट
कितना आ रहा है? वन बाई सिक्स आ रहा है क्या सबका? नहीं, चेक करो, चेक करो भाई, इंटीग्रेशन में दिक्कत है तुम लोग का। अंदर में y के रेस्पेक्ट में कर रहे हैं तो y को छोड़ के बाकी सब कांस्टेंट है। हुआ क्या बोलो, बोल ही नहीं रहा है। अरे बोलो भाई। आज तो तुम्हारा CM1 हो गया, अभी कौन सा दिया? और हम लोग से कौन कौन सा लिया पेपर? CM1 कब चालू किया था?
ट्राई किया लेकिन रियल ऐसे Kolkata में आई थी तभी।
तो ये सेकंड आइटम था कि फर्स्ट?
सेकंड
फर्स्ट में दिया नहीं था ना,
तीन लाइक मैंने तीन बार अटेम्प्ट दिया हुआ है लेकिन फर्स्ट अटेम्प्ट में मैंने स्टडी नहीं किया।
समझ गया। तुम्हारा घर कितना दूर है? बगल में है।
कितना आ रहा है बताओ के का वैल्यू? अरे नंदिनी लिख रही है वन बाय सिक्स, समीक्षा लिख रही है one by six. What is this? And F Y क्या आ रहा है बताइए? एफ वाई और एफ एक्स, एफ वाई और एफ एक्स क्या आ रहा है बताइए? सॉल्व करिए, मैं दस मिनट का टाइम दे रहा हूं।
F X
कितना आ रहा है? एक मिनट रुको, के का वैल्यू क्या आ रहा है? एफ वाई कितना आ रहा है? फोर बाय नाइन प्लस,
Cube upon
नहीं समझा हम, देखिए क्या आ रहा है, नहीं क्या बोल रही है, देखिए रुको रुको, कैमरा नया है। एफ वाई ना फोर बाय नाइन,
By nine plus y by three minus five by
हाँ
Five by
cube upon thirty six.
यही आ रहा है क्या एफ वाई का आंसर?
और x cube by four.
और नीचे का क्या आ रहा है?
X by four.
ठीक है जाओ उस रूम में। अभी आप लोगों का दूसरा क्लास है छह बजे से, ठीक है? Thank you.